Hello students तो कैसे हैं आप सबी जैसा कि आप सब जानती होंगे सोल की तरफ से हमारे 1st, 3rd and 5th semester के admit card release कर दी गए है उसी को लेकर students को download करने में issue आ रहा है और अपने phone में save करने में तो आज की वीडियो उसी के उपर रहने वाली है How to save PDF format admit card उसी के साथ आपको यह भी बताए जाया कि आपको print out कैसे निकलवाना है black and white निकलवाना या color निकलवाना है तो काफ स्ट्रेंट ऐसे हैं जो गलतिया करते हैं और फिर उनको admit card लेकर आपके जो exam hall है वहाँ पे गुसने नहीं दिया जाता है तो उन mistakes आपको बचना है इसलिए इस वीडियो का motive है तो चले फिर वीडियो का आगे बढ़ाते हैं उससे पहले अगर अभी तक चैनल से नहीं जुड़े हैं तो please subscribe करते हैं और वीडियो को लाइकर तो जुरू जाएगा description में आपको telegram और whatsapp का link मिलेगा उससे भी जाके join कर लिजेगा चले आगे बढ़ते हैं portal के तरफ अगर अभी तक आपने अपना admit card डाउनलोड नहीं किया है तो इसके अपर dedicated video बना रखिये process के साब से कैसे क्या fill करना है जाके देख लिजेगा और अगर आपके सामने issue आ रहा है your center has not been allotted इसके उपर भी video बन चुकिए इसे भी जाके आप देख सकते हैं तो देखिए आपको सबसे वाल अपना role number do be or student name यहाँ पर fill कर देना है जैसे आप show पे दबाएंगे आपके सामने इस type का interface होगा जहाँ पर आपका name course आपके father name आपका exam center जहाँ पर आपको अपना exam देना है सांतों के सांती तो आपको यह गिन लेना है यह आपके सांत subjects होने चाहिए और सांतों सब्जेक्स के exam आपके इस admit card के रेटशिट के हिसाप सी होंगे यह चीज आपको सुनागी अब बातरी student इससे क्या करते हैं गलती इसका screenshot ले ले लेते हैं और उसे print out करा लेते हैं आपको यह गलती बिल्कुल नहीं करनी है मैंने भी काफी बार देखा है काफी student ऐसे होते हैं जिनने इसे save करना नहीं आता वो से screenshot ले देते हैं अब आपको सीधे नीचे स्क्रॉल करना है पूरा यहां पर आपको option दिखेगा print अब student कहेंगे सर प्रिंट कैसे करें यहां से पर आपको तब इसके उपर क्लिक करना है जैसे आप इसके उपर क्लिक करेंगे आपके सामने इस टाइप का अब देखिए यहां पर आपको 123 पेजिस दिखेंगे आपको 32 और 33 से टिक हटा देना है जैसे अब टिक हटा देंगे तो आपका बचेगा सिफ वन पेज यहां पर option दिखेगा आपको save as PDF सेवेस PDF पर क्लिक करके आपको PDF format में आपके phone की gallery में save हो जाएगा यह आपके files के section में अब इसे ले जाके आपको जो भी आपका पास में cyber cafe जो भी है जो अगर आपको प्रिंटर है तो इसको यहां से आप print दे सकते हैं आपको दूसरा यह तीसरे पेज के अपना पैसा waste यह time waste नहीं करना है आपको सिभ अपना पहला पेज भेज प्रिंट आउट के लिए अब बातरी कौन से प्रिंट आउट कराना है black and white या color देखे black and white कराई यह प्रिंट आउट कोई दिक्कत निया कोई रोकेगा नहीं कोई टोगेगा नहीं आपको यह चीज़ आपको सुझ मागी बागी अगर आप कराने चाहते हैं color तो वह आपकी मर्जी है बागी black and white एक या दो प्रिंट आउट कराके रख लिजेगा यह कभी कार होता है आपका admit card खो जाए क्योंकि काफिस्टेंट ऐसे होते हैं जो यह thinking रखते हैं कि मैं exam देने जाऊंगा वहीं कोई होगा cyber cafe वहां से अपने admit card निकल वालूँगा पर यही students की सबसे ब admit card चेक करके आपके entry अंदर देता है यह चीज़ आपको सुमागी बागी file का मैंने बता दिया आपके phone में कैसे save करना है पहला page करना है आपको print out कौन से निकलवाना है black and white तो अगर आपको यह video useful लगी हो तो आप comments में जुरू बताएगा बाकी जो हो सका मैंने आपको सब कोशिश करिए कौन सी गलती नहीं करनी है और कौन सी सही चीज़े करनी है यह सारी चीज़े आपको उतानी बाकी अगर जिसका download नहीं हो रहा है वो चिंता मत कीजिएगा अभी server पर धीरे-धीरे करके सभी students के upload हो रहे हैं BA program और B commerce के बाकी दोनों courses का जब admit card release किया जाएगा तो आपको वीडियो के माद्यम से बता दी जाएगा तो bell notification को call पर रखिएगा तो चली वीडियो को ही खतम करते हैं